हेलो फ्रेंड्स, Raviya Kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ मुर्गे के पंजे को, यानी मुर्गे के पैर को कैसे साफ़ किया जाता है। इसे साफ़ करना बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजिली ये साफ़ हो जाता है। इसे साफ़ करने के दो तरीके होते हैं, एक तो इसे जलाकर साफ़ किया जाता है और दूसरा इसे गर्म पानी से साफ़ किया जाता है। तो मैं आपको दोनों तरीके बताऊँगी, आपको जो तरीका अच्छा लगेगा, जो ईजी लगेगा, आप उससे साफ़ कीजिएगा। तो चलिए आइए देखते हैं मुर्गे के पंजे को कैसे साफ़ किया जाता है। तो पहले मैं बताती हूँ कि आप गर्म पानी से मुर्गे के पंजे को कैसे साफ़ करेंगे। मुर्गे के पंजे को गर्म पानी से साफ़ करने के लिए सबसे पहले तो आपको पानी को अच्छे से एक उबाल आने तक गर्म करना है। पानी में जब एक उबाल आ जाए तो आपको गैस को बंद कर देना है। पानी में एक उबाल आ चुका है तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इस गर्म पानी में हम इस तरह से मुर्गा के एक पंजे को डालेंगे और तीन से चार सेकंड इसे पानी में रहने देंगे। उसके बाद इसे चेक कर लेंगे कि ऊपर का जो चमड़ा है वो निकल रहा है कि नहीं। तो तीन से चार सेकंड हो गए हैं और देखिए चमड़ा जो है वो निकलने लगा है। तो अब इसे पानी से बाहर निकाल लेते हैं और अब इसे किसी कपड़े की मदद से पकड़ेंगे और हल्के हाथों से कपड़े की मदद से इसे इस तरह से निकाल लेंगे। हालाँकि आप चाहें तो इसे बिना कपड़ों की मदद से ऐसे ही पकड़ के निकाल सकते हैं, लेकिन गर्म पानी में डालने के बाद ये थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है तो पकड़ने में थोड़ी मुश्किल होती है, इसलिए अगर आप कपड़े की मदद से निकालेंगे तो बहुत ही ईजिली ये निकल जाएगा। और गर्म गर्म में ही इसे निकालिएगा तो ये निकलेगा, ठंडा होने पर फिर ये नहीं निकल पाएगा। मुर्गे के पंजे को पानी में रखने से पहले यहाँ इस बात का ख्याल रखिएगा कि पंजे को बहुत देर तक पानी में नहीं रखना है, बस तीन से चार सेकेंड ही काफ़ी है मुर्गे के पंजे को पानी में रखने के लिए। अगर आप ज़्यादा देर तक मुर्गे के पंजे को पानी में रखेंगे तो ऊपर के जो छिलके हैं उसके साथ साथ अंदर के जो चिकन है यानी जो मांस है वो भी बाहर आ जाएँगे। तो इसलिए इसे बहुत ज़्यादा देर तक गर्म पानी में ना रखें। हमें इसे गर्म पानी में इतना ही देर रखना होता है जितने में ये गर्म हो जाए। गर्म होते ही ये ऊपर से अपना स्किन जो है वो छोड़ने लग जाता है। तो ये देखिए मुर्गे का पंजा कितने अच्छे से साफ़ हो चुका है, बहुत ही ईजिली इसके ऊपर का जो सारा चमड़ा है वो निकल गया है। इसी तरह से आपको एक एक करके सारे मुर्गे के पंजे को पानी में डालकर साफ़ कर लेना है। अगर आपको कम मुर्गे के पंजे बनाने हैं यानी सात से आठ मुर्गे के पंजे बनाने हैं तो आप एक ही बार में सारे पंजे को पानी में डाल दीजिए और फिर पानी से निकाल के फटाफट से उसे कपड़े की मदद से साफ़ कर लीजिए। लेकिन इस प्रोसेस को आपको बहुत ही जल्दी जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि अगर पंजे ठंडे हो गए तो फिर वो साफ़ नहीं हो पाएँगे। और फिर से अगर आप गर्म पानी में डालेंगे तो पंजे के जो ऊपर के चमड़े हैं उसके साथ साथ अंदर के मांस भी बाहर आने लगेंगे। तो इसलिए अगर आप पहली बार मुर्गे के पंजे को साफ़ कर रहे हैं तो आप एक एक करके ही गर्म पानी से पंजे को साफ़ करें, जिससे कि आप आराम से और अच्छे से पंजा साफ़ कर सकें। तो गर्म पानी में मुर्गे के पंजे को कैसे साफ़ करना है वो मैंने एक करके आपको दिखा दिया है। बाकी के पंजे को मैं एक साथ ही गर्म पानी में डालूँगी और जल्दी जल्दी से साफ़ कर लूँगी। अब मैं आपको मुर्गे के पंजे को साफ़ करने का दूसरा तरीका बताती हूँ, यानी इसे जलाकर कैसे साफ़ किया जाता है वो बताती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरह से पंजे को हल्का हल्का सा जला लेना है। जैसे ही ऊपर के चमड़े सख्त होने लगेंगे इस तरह से कुछ काला काला सा निशान आ जाएगा। ये देखिए जलने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो अब हमें इसके ऊपर के छिलके को उंगली की मदद से इस तरह से निकाल लेना है।
यहाँ पर भी इस बात का ख्याल रखिएगा, इसे बहुत ज़्यादा देर तक गर्म नहीं करना है, क्योंकि यहाँ भी अगर आप ज़्यादा देर तक इसे गर्म करती हैं, मुर्गे के छिलके के साथ साथ उसके अंदर के मांस भी बाहर आने लगेंगे। तो नाखून के साइड हमने गर्म किया था, नाखून के साइड के सारे छिलके निकल गए हैं, तो अब हम दूसरे साइड से गर्म कर लेते हैं ताकि दूसरे साइड के भी छिलके निकल सकें। तो ये देखिए, दूसरे साइड गर्म करने के बाद दूसरे साइड के भी जो स्किन है, जो छिलके हैं, वो बहुत ही आराम से निकल रहे हैं। तो ये देखिए, मुर्गे का ये पंजा भी हमारा अच्छे से साफ़ हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये थे दो तरीके मुर्गे के पंजे को साफ़ करने के। आपको जो तरीका अच्छा लगे और जो तरीका इजी लगे, आप उस तरीके से साफ़ कर लीजिए मुर्गे के पंजे को। बस ख्याल यहाँ इसी बात का रखिए कि दोनों प्रोसेस में आपको मुर्गे के जो पंजे हैं उसको बस गर्म ही करना है, हल्का ही गर्म करना है, जिससे कि ऊपर के छिलके निकल जाए। बहुत ही ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बहुत ही ज़्यादा गर्म करने से छिलके के साथ साथ मांस भी बाहर आ जाएँगे। तो ये था मुर्गे के पंजे को यानी मुर्गे के पैर को साफ़ करने का तरीका। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए।